कि अब जी को नमस्ते जी आप मेरा नाम दीवाशा है दिपाजी आप बैट करके बोलिये मुझे लगता है आपको थोड़ा कस्ट हो रहा है आप बैट करके बोलिये बैट करके बोलिये हाँ अब अब बताएगे दिपाजी कि मुझेजी मेरे को संग इरह में पारलाइस पड़ा था मैं बोल नहीं पाती थी इस मेरा इस दोखतों में जलाज चलता था दोवाएं अबहुत महँए आज जी ती कि कि मेरे हैं जूलांग है घरा चलाना बड़ा मुश्किर हो गया था आपके द्वारा जन और सी द्वाईयां मिली मैंने खाना सूल रहा और मेरी द्वाईयां जो है पांच हजार की आती थी और आमीर द्वाईयां पंदासो की आती हैं तो तीर हजार मुझे मिलता है उसे में अपने खर्चा और फूट उगारा खाती हूं और मैं मोजी जी मैंने इश्वर को तो नहीं देखा लेकि मैंने आपको इश्वर के रूम में देखा है आपको बहुत बहुत धन्यावाद नो च्वियो और बाद भी कहना चाहती हूं कुछ मुख्य मंती जी ने मेरी बहुत मदद किया है और हमारे जो लोग है उन्हें मेरी बहुत मदद किया मुझे डॉक्टर ने जबाब दे दिया था कि मैं ठीक नहीं होंगी लेकिन आपका आशिवाद आकी वानी से मैं ठीक होई हूं पर मुझे फिर कहती हूं इस में आपको मैने इश्व को निश्व को नहीं देखा मैंने आपको देखा तेश्व के मुझे डूप में देखा है आप में ठोड़ थड़ा बोलने भी लग गई हूं और लोग मेरी मदद करते हैं आपको बहुत-बहुत धन्यवाद देना चाहती हूं कि धन्यवाद कि दिपाई जी आप बहुत भावुक हो गई लेकिन आपने अपनी हिम्मत से बिमारियों को परास किया है और यह आपका जो होसला है ना वो सबसे बड़ा भगवान है आपका होसला ही आपका भगवान है उसी होसले ने आज आपको इतने बड़े संकट से बहार निकलने की ताकत दी और आप निकली हैं और मैं तो देख रहा था कि आप बिल्कुल साब बोल रही हैं एक-एक शब्त समझ में आता है तो आपको मन में एक confidence रहना चाहिए कि अब आप भहुत ही सरलता से बात बता रही है और आपने सही कहां कि जंद्रीक दबाएं कैसे आपका लाप किया पांच अजार रुपया का खर्च होता था 35 रुपया आपका बच रहा है यह बात सही है कि कभी-कभी जंद्रीक दबाएं के सबंद में आप इतना विश्वास से बोलती हैं और जंद्रीक दबाएं में आपको भगवान दिखाई दिया है फिर भी कुछ लोग कि बड़ी अफ़ाय फ़लाते रहते हैं और पुराने अनुभवों के आधार पर कुछ लोगों को यह भी लगता है कि आखिर इतनी सस्ती दवा कैसे हो सकती है जरूर दवाई में कुछ गड़बर होगी कही रंगिन गोलिया बना करके कोई नहीं दे जाए ऐसे भ्रम साथियों को विश्वास होगा कि आपने जेनरिक दवाओं की ताकत क्या है आज आपने सबूत के साथ उसको पेश कर भिया है मैं समझता हूं किसी लेबोरेटरी से बड़ी लेबोरेटरी या दिपाजी आपका अनुभव है मैं ऐसे सभी साथियों को भी बता देना चाहता हूँ कि ये दवाएं दुनिया भर के बाजार में उपलब्द किसी भी दवा से जरा भी कमजोर नहीं है हर क्वालिटी के तराजू पर ये बिलकुल खरी उतरती हैं ये दवाएं बहतरी लेब से सर्टिफाइड होती है हर प्रकार की सक्त जांच से निकले दवान निर्माताओं से खरीदी जाती है यदि किसी दवान निर्माताओं के विरूत शिकायत आती है तो उनके खिलाब कड़ी कारेवा भी की जाती है ये दवाएं भारत में ही बनती हैं कि मेकिन इंडिया है सस्ति भी है और भारत की बनी जेंद्रिक दवाओं की आपको खुशी होगी शिरफ तब देहरादुन में नहीं पूरी दुनिया में आजकल मांग है डिमांड है और हमारे यह दबा उत्पादक लोग हैं वो जैंद्रिक दबा आजकल एक्सपोर्ट करते हैं सरकार ने हर अस्पताल के लिए जैंद्रिक दमाएं लिखना उन डॉक्टरों के लिए जरूरी कर दिया है कुछ विशेश परितियों को छोड़कर डॉक्टर जैंद्रिक दमाएं ही लिखे यह सुनिश्चित करना बहुत जरूरी है और मेरा राज्य सरकारों से भी अनुरोद रहेगा कि वो लगातार अपने डॉक्टरों को यह बात के लिए कहते रहें ताकि वे जैंद्रिक दमाएं लिखे ताकि गरीब पेशन को महंगी दमाएं खरीद न न पड़े मेरा आप सभी साथियों से भी निवेदन रहेगा कि अपने अनुभवों को दिपाजी जैसे एक करोर जदिक परिवार है आप अधिक से अधिक लोगों को यह बात पहुचाईए आपको जो लाब हुआ है वो आप जितना कहेंगे उतना लोग जादा मानेंगे इस से जन आउशदी का लाब जादा से जादा मरीजों तक पहुचेगा मोदी की दुकान मोदी की दुकान जिसको लाब मिल रहा हो तो है लेकिन अधिक लोगों को लाब मिले गरीब को लाब मिले तो हम लोगों को भी संतोस मिलता है तो दिपा जी मेरी आपको बहुत बहुत चुब कामनाय है मुझे विस्वास है कि आप जो भी शोटी मोटी समझया बची होगी उसको पूरी तकाप्रास कर दोगी और बेलकुल ताकत के साथ बाहरर निकलोगी मेरी आपको बहुत चुब कामनाय है और ये तो देव भूमी है हमारा उत्राखंट तो तो सब देवों के आशिरवाद आप पर बने रहे बहुत बहुत धन्यवाद